आर्किटेक्ट एकनाथ निमगडे हत्या प्रकरण में कई बड़े लोगों के शामिल होने के कारण इसकी ठीक से जांच नहीं किए जाने तथा CBI से जांच कराने की मांग कर उनके पुत्र अनुपम निमगड़े ने हाईकोर्ट में याचिका दायर की थी। याचिका पर सुनवाई के बाद अदालत ने जांच CBI को सौंप दी थी। इस पर गुरुवार को सुनवाई के दौरान CBI द्वारा रिपोर्ट सौंपे जाने के बाद न्यायाधीश एम एस सोनक और न्यायाधीश पुष्पा गनेडीवाला ने जांच से संतुष्टि जताते हुए इसे सेफ कस्टडी में सीलबंद लिफाफे में रखने के आदेश रजिस्ट्रार जुडिशियल को दिए। उल्लेखनीय है कि गत समय भी CBI की ओर से 29 पन्नों की स्टेटस रिपोर्ट अदालत के समक्ष रखी गई थी। जांच के दौरान CBI को कई अहम सुराग मिलने के कारण जांच के लिए कुछ समय देने का अनुरोध किए जाते ही अदालत ने समय प्रदान किया था। साथ ही जांच रिपोर्ट पेश करने के भी आदेश दिए थे। सुनवाई के दौरान CBI की ओर से बताया गया कि मामले की तह तक जाने के लिए विभिन्न एजेंसियों से रिपोर्ट मांगी गई है। उनकी रिपोर्ट आने का इंतजार किया जा रहा है। जनवरी 2022 तक रिपोर्ट प्राप्त होने की संभावना है। CBI की ओर से खुलासा किए जाने के बाद अदालत ने इस मामले की रिपोर्ट फॉरेंसिक लैब में अटकी होने पर आगाह करते हुए जल्द प्रक्रिया तेज करने के आदेश भी दिए। अदालत ने स्पष्ट किया कि भविष्य में भी रिपोर्ट सीलबंद लिफाफे में ही प्रेषित की जाए। साथ ही इसे सेफ कस्टडी में रखने तथा हाईकोर्ट की अनुमति के बिना किसी को भी इसे खोलने की अनुमति नहीं देने के भी सख्त आदेश दिए।